रेड़ी जिसका सांदार रिजल्ट हमको मिला है तो उसके सिल्सले मैं आपको बताना चाह रहा हूँ कि आप भी इसका इस्तिमाल करें और भरपूरूत पादन लें और इसमें मैं बताना चाहूंगा कि हमारे जो खेती में जो इसका जो कंसा आया है वो 24 से 30-32 कंसा तक के इसमें ग्रोथ किया है तो इसके विशे में सांदार इसका रिजल्ट आया है और मैल टोस डिस्टिब्यूटर के रूप में अपने खेतों पहले इस्तिमाल किया फिर मैं लोगों को बताना चाहलू किया क्योंकि जब तक हम इस्तिमाल खुद ही नहीं करेंगे दूसरी को कैसे बताएंगे तो मैंने अपना खेती में इस्तिमाल किया और इसका रिजल्ट आप देख सकते हैं और हमारे गंड़ाई नगर जो इस शेतर में सांदार आपके कन्या साला के नजदेक यह खेती है हमारी और जिसमें पहले बहुत सारा इसमें ब्लास्टिंग वगरा बहुत सारे बीमारिया होता था लेकिन आर्गनेटिक इस्तिमाल करने से आज मतलब बहुत कुछ सुधार हुआ है और ब्लास्टिंग अब बीमारियों से बचा हुआ है और उसके सांसा तो उत्पादन वे बढ़ होती हो रहा है तो इस चीज का अप लगातार कंटीनु इस्तिमाल करें और अपने खेतों को हो रहा है नुक्सानों से इसका इस्तिमाल गेहु में पिछले बार किया था और गेहु में इस्तिमाल किया था उस समय भी इसको यूरिया के साथ मैंने छिड़काव किया उसमें गेहु उत्पादन में मेरा सांदार रिजल्ट आया और इस धान में उत्पादन मैंने करने के लिए दो बार इसको इसको तो यह वाल मैंने समस्टिन एक option की को की सब्सक्राइब करें। अब यही। कर सांदार इस्तिमाल करें और आपने घरार नावान के एकुन हो रहा है जमीन को फोला बनाने के लिए दोस्तों है थेंक्यू दोस्तो जैल टोस आप इसको लगातार इस्तिमाल करें और अपने खेती में ज्यादा ज्यादा फाइदे लिए उत्पाधन को बढ़ाने के लिए काम करें थेंक्यू आप सबको मैं अहवान करता हूं कि इस और्गनिट्टी को लगातार प्यूप करें